अरे सुनो सुनो, पहले तो जा करके अपने पानी की टंग्ी एक बाद जरूर्चेक कर लेना आज जब हम लोगों ने पानी की टंग्ी चेक करी, तब मालुम हुआ कि इसका ढकं उड़ गिया है पता नहीं डीला था, क्या था, कि ढकं उड़ गिया खेर आरो लगा था तो कोई दिक्कत नहीं हुई पानी तो सुद मिली गया फिर उसके बार टंकी के अंदर एक लोगों को उतरवाया और उसकी क्लीनिंग करवाई पूरी और यहां पर मैं नहा के आई थी तो मम्मी ने मुझे पकड़ाया मेरे बचपन का कोकर यानि की छोटा क कोकर ममी को सफाई में मिल गया तो ममी तुरन दोड़ी चली आई मुझे देने क्योंकि यह मेरा फैवलेट कोकर हुआ करता था मैं इसको देख करके बहुत खुश होती थी तो मैंने कोकर को लिया और कहा आज मैंना इसी में कुछ बनाओंगी तो बैसे तो मुझे स्पेशल क किया चाकू की मदद से और अलू अबाले और इसको चैक भी किया कुकर हमारा सही है या नहीं सही नहीं भी होता तो मैं इसको मार्केट से सही करवाती क्योंकि मुझे ना बहुत ज्यादा पसंद है तो यहां पर आलू देख सकते हैं बस आलू को ठंडा करके हम छील लेंगे तो भाई गाजर यह सब चीजे बहुत आने लगी है मतलब अभी आनी रही है लेकिन आने लगेंगी मेरे यहां तो बिल्कुल स्टाइटिंग है फर्स टाइम गाजर आई हुई है आप क्या आ गई या नहीं अभी तक ज़रू बताएगा कमेंट बॉक्स में अब गाजर को क तो यहां पर थोड़ा सा पील पाड़ जादा आ रहा है बहुत अच्छी नहीं आ रही है क्वाल्टी की इतना करने के बाद यहां पर मैंने ले ली है सूजी और इसमें हम डालेंगे एक मिक्सिंग बावल में 2 कप मतलब कोई कप या कटोरी कोई भी आप मिजर मेंट के कल की वीडियो तो सीधे 5-6 लाग चली गई इतना जादा व्यूज आया फेस्बुक पर तो बहुत बहुत थैंक्यू तो प्लीज वीडियो को लाइक शेयर जरूर करिएगा इसी तरह से सपोर्ट करते रहिएगा आप लोग यूटूब पर लाइक करना भूल जाते हैं तो म ऐल दौ2 चौटी चमझ जाल यवव दौन सूज बशन नहीं एक कपार है सब्सक्राइग तो इसपोहि पहले नहीं किया मैं पेस्ट के रहें टी करना करई कि है तो कुछ तरहारी करना नहीं हैै तो मैं बहुत बहुत हुए बढ़ेरहा किया है क्योंकि ये प्लिदा छोड़ तो यहां पर नाश्टे के लिए फिलिंग की दयारी कर लेते हैं तो यहां पर एक पैन में हम डालेंगे दो चोटी चमच तेल इसमें हम डालेंगे जीरा साथी में डाल देते हैं आदा चमच राई यानि की सरसों के दाने और यहां पर मैंने दो हरी मिर्चे ले ली हैं तो मिर कि आज को हमें हलका साब भूना है जाए हैं यहां पर सॉफ साटे करना है अपको बहुत पसंद आएगा और खास बात पता क्या है कि नीरे जाहरा भनकी तयार हो जाता है आराम से आप पेट भर के खा सकते हो तो होता है कि दुफैर मिसाम की समय कुछ लगता है कि कुछ नाष्टा मिल जाए खाना तो हम लोग खा लेते हैं क्यारा बारा एक बुझे की लगबग लेकिन तीन-चार बजे भूख सी लगाती है तो उस टाइम के लिए एक बैस्ट आप पाउडर आदा चमश धनिया पाउडर साथी में थोड़ा सा गरम मसाला और खट्टे पन के लिए अमचूर पाउडर सो आदा इंसान नमक डालेंगे और अब हम उपर से इसमें डाल देंगे ग्रेटेड गाजर को हमें बाद में डालना है क्योंकि यह सौफ्ट हो जाती है सौगी सी हो जाती है तो टो मज़ा नहीं आता काने में जब तक सबजीयं क्रण्ची सी ना रहे तो अच्छे से सवी चीजों को मिक्स करें गी निए अलू बढ़ी ऐसे कलाल लेंगे आलू को हमारा आलू रेडी हो चुका है तो बस इसमें आक्री में डाल देते हैं हरा धनिया सरदियों में हरा धनिया बहुत अच्छा आता है एकदम खुश्बूदार आता है तो खूब सारा धनिया का यूज करिए हमारे बहुत धनिया का यूज होता है जब तक किसी सब्जी दाल में धनिया ना जाया ना तो मज़ई नहीं आता तो यहां पर हमारी बहुत भड़ी या फिलिंग बन की तयार हो चुकी है और मेरी तन्वी भी स्कूल से आ गई है और जब भी स्कूल से आती है दौरती हुई प हमें घो से एक लाव हो चुकते हैं तना कॉंटिटी में बनता है यहां पर हमने एक ब खोना ले लिए है बड़ास पानी डाल दिया है और धब नटार करके पानी की गरम होने देंगे अब यहाँ पर जो सूजी है न वो काफी अच्छे से फूल गई है यहाँ पर मैं आपको चैक करा देती हूँ देखिए पहले सी गाड़ी हो गई है हमने थूड़ा सा इसको पतला रखा था था न बढ़ यह फूल करके थूड़ा सी गाड़ी हो गई है आप बिलुकुल परफेक कंसिस्टेंसी है ना तो हमें इसमें पानी मिलाना है थोड़ा सा गहड़ा होना चाहिए पेश्टा आप ध्यान से देख लीजिए अब इसमें हम डालेंगे स्वादा इंसार नमक और नमक को भी अच्छी से मिक्स कर देंगे यहां पर हमने ले लिया है एक पैकेट इनो फ्रूट सॉल्ट तो अभी हमें इनो नहीं डालना है इनो के पहले हमें एक छोटी सी तैयारी कर लेनी है तो यहां पर मैं खोल के रख लेती हूं पैकेट को यह हमने तीन ग्लास ले लिया है आज का नाश्ता हम ग्लास में बनाने जादा कॉणंडीटी निखने ग्रीस की तो ग्रीस आप पर दूंडी बावल निकाल लें तूड़ाइस में पानी डालकर के डाल देंगे सीधे बैटर में तो इसे क्या होता है इनों बहुत अच्छे से मिक्स हो जाता है अब बस अच्छे से इनों को मिक्स करेंगे और बिना सवय गमाई हुए फटा फट से ग्लास के अंदर भरेंगे आप फ्रेंड्स सूजी की इडली बहुत बनाते होंगे एक बार आप ये नाश्ता जरू ट्राई करना और हाँ नाश्ता अच्छा लग रहा हो रैस्पी पसंद आ रही हो तो नीचे एक लाइक का बटन है उसे दबाना बिल्कुल मत भूलना यहां पर आदा आदा ग्लास हमने गल्ती हो गई थी मैं आपको बता दूं ताकि आप ये गल्ती ना करें हो जाता है कई बार पता नहीं हम लोग उतना गल्ती क्या मैंने जानमुच के किया था एक्चली मैं मैंने ना गिलास को उपर तक भर दिया था थोड़ा बहुत बेटर बच जाता और मुझे बरवादी देखी नहीं जाती तो मैंने पूरा की पूरी उपर तक गिलास ही भर दिये थे बट आप ये गल्ती मत करना थोड़ा सा खाली रखना गिलास को बना जो मतलब बैटर है ना वो फूल करके उपर तक आ जाए तो मैंने भर तो दिया उपर तक बट मुझे बहुत चिंता लग तो मैंने इसको 15 मिनट के लिए रखा पकाने के लिए इसको थोड़ा सा टाइम देना है तो यहां पर आप देख सकते हैं कितने उपर तक फूल गए हैं बट शुक्र करो कि यह नीचे फैले नहीं है नीचे बैटर बहा नहीं है उपर की उपर ही उठा और आपस में यह खुड़ा सा कम भरते ग्लास तो यह उपर तक लेवल तक आते तो यह पीस हमें कट नहीं करना पड़ता अब हम इसको ना अच्छे से टैप टैप करके दी मोल्ड कर लेते हैं यह देखिए कितना परफेक्ट हमारा नाश्टा बन के तयार हो गया है जो कि हमने ग्लास में बन अब यहां पर क्या करेंगे हम यहां पर नाश्टे को दो तरीके से बनाने वाले पहला तरीका क्या है इसके लिए पैन में हमने एक चम्मच डाला तेल इसमें डाली राई सफेद तिल हरा धनिया और साथी में हल्री पाउडर और लालमेज पाउडर इससे ना कलर बहुत अब बस इसमें तोड़ा पानी डालेंगे और गैस की प्रेम बिल्कुल लो करनी है और अच्छी से मिक्स करेंगे अब हमारा जो मसाला है वो कोट होने के लिए तैयार है अब यह जो हमने सूजी का शिलेंडर शेप नास्ता बना के रखा हुआ है ना इसलेंडर को हम डालें ढरकी है और दूसरा यह है हमारा सूजी का बिना मसाले नाष्तण को हमने बिल् large शिंपल रखा है इसका कारण यह था कि मेरी तन्वी को और पापा को लगो मसालेदारalaonse निकाते हैं वो सिंपल सखाते थे तो इस तरीके से फास्ना है कर लेंगी तो बाहर से इसमें जो उप लग रहा है और जब मैं इसको इस तरह से बढ़िया से प्लेट में लगा कि गई ना तो मलब सभी ने खुब मजी से खाया और तन्वी ने तो अभी दो तीन पीस खा भी लिए यह जो प्लेन बाले थे ना बिना मसालेदा वो यह बार बार लेके गई थी मैंने जो ग्लास के उ पेट भी भरेगा मन भी भरेगा और बहुत ही अच्छे भी लगेंगे मन खुश हो जाएगा तो एक माई ट्राइ करना तो जरूर बनता है यह ग्लास वाला नाश्ता तो आप भी जरूर बनाईएगा तो सबसे पहले तो मैं एक बाईट जरूर खाऊंगी और उसके बाद ज मजे का बढगे त draft मूझे स्टिक vous a small term a cafट रीयूर जाती है कि एक तीख़ा ना हो एक तो इसने वह ही वोल्हत है कि वह मन प्लेन वाले चाहिए और यहां पर मैंने पापा से भी खांप आप टेस्ट करो तो पापा ने तुरंद कहा यह तेल का तो नहीं है क्योंकि वह ते करिएगा